प्रदूषण पर कांग्रेस का दिल्ली सरकार पर हमला। दिल्ली के लिए सीएम की जिम्मेदारी नहीं है, ये कहना है कांग्रेस सरकार का तंज कसते हुए। मोरबी में घटना होती है तो गुजरात सीएम की जिम्मेदारी नहीं होती, रुपया गिरता है तो वित्त मंत्री की जिम्मेदारी नहीं है। दिल्ली के सीएम कहते हैं कि इसकी जिम्मेदारी नहीं है, दिल्ली के सीएम कहते हैं कि इसकी जिम्मेदारी वो लेते हैं, तो आज 6 बजे से पहले उनको अपना इस्तीफा दे देना चाहिए। इस्तीफे की मांग की है कांग्रेस पार्टी ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के। कांग्रेस कह रही है कि दिल्ली के सीएम को इस्तीफा दे देना चाहिए, जब प्रदूषण होता है तो ये निकल जाते हैं देश भर के भ्रमण पर और दिल्ली की जनता है वो इस जहरीली हवा को दिन रात सह रही है, इसमें जी रही है। खुद मुख्यमंत्री इस हवा में रहते ही नहीं है, वो देश भर के भ्रमण पर निकल जाते हैं। ये आरोप लगाए हैं आज कांग्रेस पार्टी ने अब से कुछ देर पहले हुई अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर, और साथ ही ये भी कहा है कि इसकी जिम्मेदारी ले अरविंद केजरीवाल, आज शाम 6 बजे से पहले उन्हें अपना इस्तीफा दे देना चाहिए। दिल्ली के तमाम इलाकों में इस वक्त भी AQI 450 के पार है, जहांगीरपुरी में 750 के पार पहुंच चुका है AQI। इसके चलते आज तमाम राजनीतिक दलों ने जमकर हल्ला बोला है, हमला किया है अरविंद केजरीवाल पर, दिल्ली सरकार पर, और ये डिमांड की है कि जिम्मेदारी ले अरविंद केजरीवाल। कांग्रेस पार्टी ने तो उनका इस्तीफा भी मांग लिया है। हालांकि इससे पहले अरविंद केजरीवाल ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कुछ बड़े कदमों का ऐलान किया, लेकिन सुनिए कांग्रेस पार्टी ने क्या कहा।
और मैं फिर पुनः पूछता हूं देश के एनवायरमेंट मिनिस्टर से, कौन है? आपको भी नहीं पता, मुझे भी नहीं पता, मोदी जी को भी नहीं पता, कोई होंगे? पर पर्यावरण मंत्री जी और केजरीवाल जी, अगले 15 दिन में आप दिल्ली और संपूर्ण नॉर्थ इंडिया, क्योंकि अब तो आपको पूरे नॉर्थ इंडिया की समस्या लग रही है, इस नॉर्थ इंडिया के अंदर AQI की क्वालिटी को कैसे बेहतर बनाएंगे, इसका ब्लूप्रिंट बताइए। और आज आपने कहा मैं जिम्मेदार हूं, तो अभी 6 बजे से पहले अपना इस्तीफा दीजिए, क्योंकि गैर जिम्मेदार लोग सत्ता में नहीं रह सकते, क्योंकि आपने स्वयं ने माना कि मैं जिम्मेवार हूं इस pollution के लिए।
तो आपने सुना कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता गौरव वल्लभ को, उन्होंने कहा है कि कांग्रेस पार्टी ये समझती है कि सीएम की जिम्मेदारी है दिल्ली में जो प्रदूषित हवा है उसके लिए खुद जिम्मेदारी उठाएं अरविंद केजरीवाल और आज शाम 6 बजे से पहले अपना इस्तीफा सौंप दे, क्योंकि खुद अरविंद केजरीवाल इस हवा में रहते नहीं है। जैसे ही दिल्ली का प्रदूषण बढ़ता है वो दिल्ली से बाहर निकल जाते हैं, कभी गुजरात की यात्रा पर, कभी हिमाचल की यात्रा पर, कभी देश के किसी और हिस्से में।
तो इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? यहां पर दिल्ली के लोगों को जो जहरीली हवा में सांस लेना पड़ रहा है उसकी जिम्मेदारी क्यों नहीं उठाती है दिल्ली सरकार? अरविंद केजरीवाल हाथ पर हाथ रखकर क्यों बैठे रहते हैं? जैसे ही नवंबर अक्टूबर का महीने शुरू होते हैं, यहां पर जहरीली हवा हर साल की समस्या है। ये हर साल डिबेट की जाती है, ये हर साल हर कोई जो पॉलिटिकल पार्टी है आकर ये सवाल उठाती है, लेकिन आज तक कदम उठाने में कोई भी सक्षम नहीं रहा है। अरविंद केजरीवाल जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो वो कहते हैं कि हम ऐलान कर रहे हैं, कुछ ऐसे बंदोबस्त किए जा रहे हैं जिनके चलते लोगों को राहत मिले, लेकिन ये बंदोबस्त टेम्पररी है। आप देखिए AQI index आज दिल्ली और एनसीआर का हम आपके सामने रख रहे हैं। नोएडा में 550 के पार, दिल्ली में 450 के पार, फरीदाबाद में 400 के पार, और ये तीनों ही कैटेगरीज एक्सट्रीमली सीवियर, यानी कि बहुत ज्यादा जहरीली हवा में दिल्ली और एनसीआर के लोग रह रहे हैं। गुरुग्राम की भी हालत अच्छी नहीं है, 400 के पार यहां पर भी है AQI। Anand Vihar में 489 और जहांगीरपुरी में तो सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं और 765 पर है आज का एयर क्वालिटी इंडेक्स। इस तरह की अगर क्वालिटी है हमारी एयर की तो फिर लोग आप खुद देख लीजिए किस तरह के जहर को पी रहे हैं। ना सिर्फ इसमें जी रहे हैं, इसे पीने पर मजबूर हैं। बच्चों के लिए 5वीं क्लास तक की जो कक्षा के छात्र हैं उनके लिए स्कूल बंद कर दिए गए हैं। साथ ही 5वीं से ऊपर के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए आउटडोर एक्टिविटीज को बंद करने का ऐलान किया है दिल्ली सरकार ने। नोएडा प्रशासन ने यह ऐलान कल ही कर दिया था। इसके अलावा दिल्ली सरकार कह रही है कि दफ्तरों में 50% स्टाफ ही आए, यानी कि 50% स्टाफ अपने घर से काम करे। और इसके अलावा आप देखिए जिस तरह के जो ये कदम उठाए जा रहे हैं ये सभी टेम्पररी हैं, इनसे कोई भी लॉन्ग टर्म में राहत मिलने के आसार नहीं है। ऑड इवन पर भी विचार कर रही है दिल्ली सरकार। क्या सड़कों पर गाड़ियों के लिए ऑड इवन का फॉर्मूला लगाया जाएगा? फिलहाल इस पर कोई ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन ये फॉर्मूला लगाया जा सकता है। हमने पहले भी देखा है जब ये फॉर्मूला लगाया था इससे केओस ज्यादा होता है, राहत कम मिलती है। इसके अलावा आप देखिए जहरीली हवा से जो लोगों को नुकसान हो रहा है, क्या उसके चलते अब लॉकडाउन की स्थिति आने वाली है दिल्ली एनसीआर में? पहले ही जो ऐलान किए हैं उनमें 5वीं से ऊपर की कक्षा के जो स्टूडेंट्स हैं वो स्कूल तो जा पाएंगे, लेकिन उनके लिए कोई आउटडोर एक्टिविटीज नहीं होगी, उन पर बैन लगा दिया गया है। ऑड इवन पर फिलहाल विचार चल रहा है, वो कितना कारगर साबित होगा, लगेगा या नहीं, अभी इस पर कोई ऐलान नहीं हुआ है। इसके अलावा जो ट्रक्स हैं उनकी एंट्री दिल्ली में बैन कर दी गई है और साथ ही डीजल वाहनों की एंट्री भी बैन कर दी गई है, प्रतिबंध लगा दिया गया है डीजल वाहनों की एंट्री पर दिल्ली में। तो ये कुछ कदम है जो दिल्ली सरकार ने आज उठाए हैं। इनका ये भी कहना है कि जो दिल्ली सरकार के दफ्तर हैं उनमें 50% स्टाफ ही जाए, क्योंकि इस जहरीली हवा से बचाव का एकमात्र उपाय यह है कि आप अपने घर में बंद रहिए।
घर से बाहर निकलेंगे तो आपको ये जहरीली हवा को सहना पड़ेगा, इसे पीना पड़ेगा, इसमें रहना पड़ेगा। ट्रक्स की एंट्री बैन कर दी गई है और साथ ही जो तमाम आज जो कदम उठाए हैं दिल्ली सरकार ने, उन्हें भी लोगों तक पहुंचाना बहुत ज्यादा जरूरी है, नहीं तो इसका नुकसान ट्रैफिक जैम में भी नजर आता है। जब ट्रक्स जो है हाईवे पर खड़े के खड़े रह जाएंगे तो बाकी गाड़ियों को जगह नहीं मिलेगी।